दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे दो बहुत ही बेहतरीन और पावरफुल खाद के बारे में, जिनके इस्तेमाल से आपके पौधे की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी, पौधा तेज़ी से ग्रो करेगा, साथ ही साथ पौधे में फूलों और फलों की संख्या भी बहुत ज़्यादा आएगी। जैसे ठंड में बहुत ज़्यादा ये दिक्कत आती है कि पौधे की जो ग्रोथ है वो स्लो हो जाती है, यानी पौधे अच्छे से और तेज़ी से बढ़ते नहीं हैं, क्योंकि एक तो धूप ज़्यादा नहीं निकलती है और धूप निकलती भी है तो हल्की धूप रहती है, मतलब धूप उतनी स्ट्रॉन्ग और तेज़ नहीं होती, जिसके कारण फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया सही से नहीं हो पाती, तो पौधे, पौधा जो है अपना खाना नहीं बना पाता और उससे जो है उसके ग्रोथ पे असर पड़ता है। साथ ही साथ ज़्यादा ठंड की वजह से मिट्टी का जो टेम्परेचर है वो भी बहुत कम हो जाता है, जिसकी वजह से भी जो है पौधे की ग्रोथ थोड़ी स्लो हो जाती है। इसके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आप अपने पौधे को टाइम टू टाइम फर्टिलाइज़, यानी उसको सही से खाद वगैरह देते रहें, ताकि एक्सटर्नल फैक्टर की वजह से, जैसे जो भी वातावरण में जो चेंजेस है या टेम्परेचर की वजह से जो प्रॉब्लम आ रही है, उसकी भरपाई आप खाद के द्वारा पौधे को बाकी पोषक तत्व देकर करते रहें। तो आज जो मैं आपको दो खाद बताने वाली हूँ, उन दो खाद का जो नेचर है, यानी जो तासीर है, वो थोड़ा गर्म होता है। तो अगर आप उसको ठंड में यूज़ करते हैं तो जो रुके हुए पौधे की ग्रोथ है वो तेज़ होगी। बाकी आप जो दो खाद मैं बताऊंगी उनको आप किसी भी सीज़न में बहुत आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसमें से सबसे पहला है सरसों की खली की खाद। जो सरसों की खली होती है वो कई तरह के पोषक तत्व और सूक्ष्म पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं। मतलब इनमें लगभग वो सारे न्यूट्रिएंट और माइक्रो न्यूट्रिएंट पाए जाते हैं जो कि पौधे की ग्रोथ के लिए ज़रूरी होते हैं। साथ ही साथ ये नेचर में थोड़ा गर्म खाद होते हैं। तो ऐसे तो सरसों की खली का आप किसी भी सीज़न में, मतलब इसके खाद का आप किसी भी सीज़न में बहुत आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा इसका फ़ायदा जो है वो ठंड में ही इस्तेमाल करने पे प्लांट में देखने को मिलता है। तो खाद बनाने से पहले आप ये जान लें कि सरसों की खली की खाद आप उतना ही बनाएं जितना आपको इस्तेमाल करने की ज़रूरत है, क्योंकि सरसों की खली की खाद को जो liquid_fertilizer बनेगा इसका, उसको आपको ज़्यादा दिन जो है स्टोर करके नहीं रखना चाहिए। बनाने के दो से तीन दिन के अंदर आपको उसका इस्तेमाल कर लेना चाहिए। बाकी जो दूसरी खाद मैं आपको बताऊंगी उसको आप आराम से एक से दो महीने तक स्टोर करके रख के भी उसको यूज़ कर सकते हैं।
तो मैं यहाँ पे खाद बनाने के लिए 250 ग्राम सरसों की खली का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप इसको 100 ग्राम या 200 ग्राम के रेंज में भी बना सकते हैं। अब इस 250 ग्राम के लिए आपको इसमें डालना है पाँच लीटर पानी। और हमेशा ध्यान रखें कि सरसों की खली की खाद को आप या तो प्लास्टिक के बर्तन में या मिट्टी के कंटेनर में ही बनाएँ। पाँच लीटर पानी डालकर इसको आपको पूरी छाया वाली जगह में, अगर ठंड ज़्यादा है तो पाँच से सात दिन के लिए रखें। बाकी अगर टेम्परेचर थर्टी प्लस है तो आप इसको तीन से चार दिन के लिए फर्मेंट होने के लिए अच्छी तरीके से ढककर पूरी छाया वाली जगह में रख दें। ढक के रखना है मतलब कि ढक्कन जो है पूरा क्लोज, टाइट क्लोज नहीं करना है, इतना ही ढकें, मतलब हल्का ढक दें ताकि उसमें ऑक्सीजन जो है वो आसानी से आ जा सके, नहीं तो जो खाद है वो अच्छी तरीके से नहीं बनेगा। पाँच से सात दिन बाद आपका जो fertilizer है, यानी सरसों की खली का जो liquid_fertilizer है, वो बहुत ही अच्छी तरीके से बन के तैयार हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हो, ये पाँच से सात दिन बाद की अपडेट है। और एक और बात का ध्यान रखें कि सरसों की खली का जो liquid_fertilizer है, जब तक आप उसको ढक के यानी फर्मेंट होने के लिए रखते हो, हर दिन आपको कम से कम एक से दो बार उसको अच्छी तरीके से मिक्स करते रहना है। और अभी ये खाद जो बन के रेडी हुआ है, ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, इसको आप अभी ऐसे डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते हैं, इसमें आपको और ज़्यादा पानी मिक्स करने की ज़रूरत है। तो यूज़ करने से पहले, यानी यूज़ करने के लिए जो आपको इसका रेशियो लेना है, वो ठंड के टाइम पे वन इस टू टेन का लेना है, मतलब एक भाग ये खाद और उसमें दस भाग पानी मिलाकर फिर सभी पौधों में देना है। वहीं अगर आप गर्मियों में इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक भाग खाद और बीस भाग इसमें पानी मिलाकर फिर आपको सभी पौधों में इसका इस्तेमाल करना है। बनाने के बाद बिना पानी एक्स्ट्रा इसमें मिक्स किए इसको आपको यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि एक तो जैसे मैंने बोला ये नेचर में गर्म खाद है, प्लस जब आप इसको फर्मेंट करके तैयार करते हो तो ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग खाद होता है। तो बिना पानी मिलाए अगर आप गाढ़ा खाद पौधों में इस्तेमाल कर देंगे तो उससे पौधे के पत्ते या पौधे जल सकते हैं।
और पानी मिक्स करने के बाद हर प्लांट में आपको प्लांट के साइज़ के अकॉर्डिंग 50 से 100 एमएल ये वाला liquid fertilizer आपको देना है। प्लांट के किसी भी स्टेज में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे अगर पौधा आ, मतलब जब लगभग 20 से 25 दिन का हो जाए, यानी उसकी ग्रोथ थोड़ी बड़ी हो जाए, उसके बाद से आप इसको प्लांट के किसी भी स्टेज में इस्तेमाल कर सकते हैं। सब्जी वाले पौधे में, फलों वाले पौधे में या फूलों वाले पौधे में, हर पौधे में पंद्रह दिन में एक बार आपको उसको यूज़ करना है। और जो दूसरा खाद आपको यूज़ करना है वो है सड़ी हुई गोबर की खाद। गोबर की खाद को आप डायरेक्टली भी पौधों में इस्तेमाल कर सकते हैं, साथ ही इसका liquid fertilizer अलग से बनाकर तैयार कर भी पौधों को दे सकते हैं। तो liquid fertilizer कैसे बनाना है, क्या-क्या मिक्स कर बनाना है, उससे पहले देख लेते हैं कि डायरेक्टली अगर आप इसको पौधों में यूज़ कर रहे हैं तो उसकी मात्रा आपको कितनी रखनी चाहिए। जैसे पर प्लांट आपको एक से दो मुट्ठी गोबर की खाद, प्लांट छोटा है तो एक मुट्ठी दें, प्लांट बड़ा है तो मीडियम साइज़ का प्लांट है तो दो मुट्ठी आप गोबर की खाद को इस्तेमाल करें। और वहीं अगर प्लांट जो फ्लावरिंग या फ्रूटिंग स्टेज पे पहुंच गया है और बड़ा प्लांट है तो उसमें आप तीन से चार मुट्ठी भी सड़ी हुई गोबर की खाद का इस्तेमाल कर सकते हैं। फलों वाले पौधे में लगभग ढाई सौ से आधा केजी तक आप जो है बड़े प्लांट में यूज़ कर सकते हैं गोबर की खाद का। गोबर की खाद जो होती है वो भी नेचर में काफ़ी गर्म खाद होती है, तो गोबर की खाद का भी आप जैसे हर सीज़न में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ठंड के सीज़न में इसका इस्तेमाल करने से, खासकर डायरेक्टली पौधों की जड़ों में डालने से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा प्लांट को देखने को मिलता है। तो यूज़ करने का जो इसको सही तरीका है, पहले आप मिट्टी की गुड़ाई कर लें। मिट्टी की गुड़ाई कर चारों तरफ आप मिट्टी को हटा लें और हल्का गड्ढा टाइप बना लें और उसमें आप जितनी भी मात्रा में यूज़ कर रहे हैं गोबर की खाद को डालकर ऊपर से आप चारों तरफ से मिट्टी को कवर कर दें। गोबर की खाद भी जो होती है वो कई तरह के पोषक तत्व, जैसे जो मेन पोषक तत्व होते हैं नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस, इन सभी के साथ-साथ इसमें बहुत सारे सूक्ष्म पोषक तत्व भी होते हैं जिससे पौधे को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। अब बात करते हैं इसका liquid fertilizer कैसे बना के आपको देना है।
तो liquid_fertilizer बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है लगभग 10 लीटर पानी और 10 लीटर पानी के हिसाब से लगभग आपको आधा केजी लेना है gobarkikhaad. ये ठंड के लिए है आधा केजी, गर्मियों में अगर यूज़ करेंगे तो इसकी मात्रा को आधा कर लें, यानी 250 ग्राम आप यूज़ करें। gobarkikhaad को डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और आप इसको ऐसे मिक्स कर इसको डायरेक्टली भी यूज़ कर सकते हैं पौधे में, लेकिन सबसे बेस्ट तरीका होगा इसको यूज़ करने का कि इसमें आप थोड़ा सा वेस्ट डिकम्पोज़र मिलाकर इसको 2 से 3 दिन के लिए पूरी छाया वाली जगह में छोड़ दें, फिर आप उसका इस्तेमाल करें। वेस्ट डिकम्पोज़र नहीं है तो उसकी जगह पे आप गुड़ का इस्तेमाल करें, गुड़ जिसे jaggery भी कहते हैं। गुड़ यहाँ पे आप सॉलिड गुड़ भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सबसे बेस्ट जो गुड़ होता है खेती में इस्तेमाल करने के लिए या gardening में, वो इस तरह के जो लिक्विड वाले काले गुड़ होते हैं, इसका इस्तेमाल करने से सबसे बेस्ट रिजल्ट मिलता है, क्योंकि इसमें जो है कई तरह के जीवाणु पहले से मौजूद होते हैं। तो 10 लीटर पानी के हिसाब से 5 से 10 ग्राम या 15 ग्राम तक गुड़ आप यूज़ कर सकते हैं। और गुड़ को डालकर आपको वैसे ही जैसे वेस्ट डिकम्पोज़र अगर यूज़ कर रहे हैं या गुड़ यूज़ कर रहे हैं, दोनों ही तरीके में आपको 2 से 3 दिन के लिए इसको पूरी छाया वाली जगह में छोड़ देना है और बीच-बीच में इसको अच्छी तरीके से मिक्स करते रहना है। 2 से 3 दिन बाद आपका जो ये liquid_fertilizer है वो अच्छी तरीके से बन के रेडी हो जाएगा। यूज़ करने से पहले आपको इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और यूज़ करने के लिए इसकी जो रेशियो यानी इसकी जो मात्रा आपको लेनी है वो 50% ये वाला liquid_fertilizer लेना है और उसमें 50% नॉर्मल यानी सादा पानी मिला के सभी पौधों में प्लांट के साइज़ के अकॉर्डिंग 100 से 150 से 200 एम एल यूज़ करना है। हर 15 दिन में एक बार आप रिपीट कर सकते हैं और इसको भी आप किसी भी सब्जी, फूलों, फलों वाले पौधे में बहुत आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं।
प्लांट के किसी भी स्टेज में यूज़ कर सकते हैं, जैसे पौधे की ग्रोथ के टाइम पे भी यूज़ कर सकते हैं, फ्लावरिंग फ्रूटिंग के टाइम पे भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों खाद को आपको साथ में यूज़ नहीं करना है। दोनों खाद के बीच में कम से कम तीन से चार दिन का अंतराल यानी गैप रखें। जैसे अगर आपने आज सरसों की खली दी है तो तीन से चार दिन बाद या कम से कम एक हफ्ते बाद इस खाद को देना है आपको। और एक बार इस्तेमाल करने के बाद हर पंद्रह पंद्रह दिन में आप इनको रिपीट ज़रूर करें, तभी जो है प्लांट में अच्छा फ़ायदा आपको देखने को मिलेगा। ठंड में जब भी आप खाद इस्तेमाल करते हैं तो सुबह के टाइम पे करें, धूप निकलने से पहले, और गर्मियों में तो आप सुबह या शाम के वक्त दोनों टाइम कर सकते हैं। ठंड के टाइम आपको शाम के वक्त ना ही पानी देना चाहिए, ना ही किसी खाद वगैरह का इस्तेमाल करना चाहिए। और इस खाद को बनाने के बाद आप चाहें तो इसको महीने दो महीने तक स्टोर करके रख के भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये खाद बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और बहुत अच्छे से आपके पौधे में काम करेगा। तो स्टोर कर रहे हैं तो कभी भी ढक्कन को टाइट लगा के स्टोर नहीं करें। टाइट लगाते हैं तो बीच-बीच में दिन में एक बार कम से कम ढक्कन को खोल दिया करें ताकि उसमें ऑक्सीजन जाता रहे। और पूरी छाया वाली जगह में रख के ही स्टोर करना है, धूप में रखने से खाद जो है वो ख़राब हो जाएगा। बाकी सरसों की खली की खाद को आप और भी ज़्यादा पावरफुल बना सकते हैं, लगभग सौ गुना तक ज़्यादा इसका पावर बढ़ा सकते हैं। उस पर ऑलरेडी मैंने डिटेल वीडियो एक शेयर की हुई है, जिसकी लिंक एंड स्क्रीन पे डाल दूंगी और डिस्क्रिप्शन में भी है, तो आप चाहें तो वो वीडियो जाके चेकआउट कर सकते हैं। आज की ये वीडियो और ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पे नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।